कि नुम्सक्रार प्यारे साथियों सवागा थे अब करका प्यारे से चैनल टेक बाइसपी में दोस्तों आज हम बात करेंगे बीए सब्सक्राइब करें जितनी जानकारी आगे सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा तो आए दोस्तों सबसे पर देख लेते हैं थो आपके इया कि आप सभी को पता होगा कि टोटल पद कितने थे दोस्तों एक कईस सव पद लगबग थे आवएधन कुल कि इस्टुएंट की ते लगभग नौँ लाख पी तुडिये जो है नौगष क्षक्ड आपके आवएधन कि दूस्तो में और पेपर देने वाले स्टुट्येंटों की संख्या जो थी दोस्तों वो गया थी कि आप लोगों का लगभग 30% बचे जो है पेपर नहीं दिये थे तो लगभग आपके जो है और पर क्वेश्चन चार था यहीं पूझे चेश्व मार्क के आपके टोटल पूरांग के दोस्तों अब ऐसे में आप सब का कि कितना कटफ जाएगा कि हम जो मेंस की तायारी करेंगे मेंस में हमारा सलेक्शन होगा तो दोस्तों मेरा एक्सपेक्टेड कटाफ जो कि एक दम कि क्या सपास जाएगा मैंने जो कटाफ प्रेडिक्ट किया हूं पिछले साल के कटाफ को लेकर करके प्रेडिक्ट किया हूं कि देखते वह इस कटाफ को मैं आप लोगों की बिच में साजा कर रहा हूं तो दोस्तों अगर आप जनरल से हैं आपके 400 मार्क्स बन रहे हैं बाद कर लेते हैं बीची की तो बीची में दोस्तों अगर आप का तीनसो नवे माक्स बन रहे हैं लगबग आप कि की समतानवी अठानवी कोस्ट्ञ कियें दोस्तों तो आप लोग एक तब बिल्कुल सेफ हैं आप लोगों को मेंस में भूलाया जाएगा OBC वालों को और MBC की बात कर लेते हैं दोस्तों अगर उनका 380 marks बन रहे हैं यह 95 questions किये हैं दोस्तों तो आप बिल्कुल safe हैं आप लोगों को जो है मेंस में बुलाया जाएगा SC की देख लेते हैं दोस्तों कि आखिर SC का क्या रहने मला है तो SC की बात कर लिजाएं दोस्तों अगर आप 90 plus questions किये हैं यानि 380 marks आपके बन रहे हैं तो आप बिल्कुल safe हैं दोस्तों मेंस की तैयारी में लग जाए और ST की बात कर लिजाएं दोस्तों तो ST वालों के बात करते हैं तो अगर 350 mark ST वालों का बनता है यानि दोस्तों अगर आप 88 plus questions की हैं और ST से हैं तो आप बिल्कुल से फिर आपको मेंस में बुलाया जाएगा और फीमेल पर बात कर लेते हैं दोस्तों फीमेल की category वाज नहीं बताएंगे वह बराल फीमेल की बात करेंगे फीमेल सब्सक्राइब की अगर आप लोग जो है 370 plus marks आप सब के बंद रहे हैं यू कहें तो कि आपके जो अगर पचासी से अठासी questions आप लोग की है तो बिल्कुल सेफ हैं आप की तयारी में लग जाई आप लोगों के लिए बुलाया जाएगा तो दोस्तों मेरा कटाफ है जो की एकदम सटी कटाफ है इसी के आस पास आपका कट अप रहेगा और आये बात करें रिजल्ट पर आखी रिजल्ट कब तक आएगा तो रिजल्ट को लेकर के दोस्तों अभी कोई पक्की साबूत नहीं है कि आज आएगा लेकि एक्सपेक्टेट डेट वता रहा हूं आप लोगों को अनुमानी टेट कि आप सबका रिजल्ट जो है दोस्तों जून की फर्स्ट वीक में आप सभी को देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आज का मेरे वीडियो अहीं तक था अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लिजिए और बेर आइकन दबा लिजिए मिलते हैं अगले वीडियो में जैसे कोई नई खबर आती है